आज कि हमारी इस ऑनलाइन क्लास में हम आपके साथ डिस्कॉस करने जा रहे हैं VVA Micro's Power Programming की पूसरी क्लास जिसमें हम डिस्कॉस करेंगे Recording Micro के ऊपर जिसे कि हमने कल आपको बता रहा कि जो हमारे एक्सल के अंदर में एक सिस्टम है आपने Macboard को रिकॉर्ड कर सकते हो तो रिकॉर्डिंग में आप व्यू में भी होता है रिकॉर्ड में तो रिकॉर्ड में काम क्या होता है कि आपकी दूर स्टेप्स है तो यहां पर अगर मैं यहां पर जाओं माइको लेस्ट में व्यू माइको पे और इसको जो मैं एविट करूँ तो हमारे वीवी जो इखुल के आएगी आप देखेंगे कि इपोर्ड खुद बखुद इसमें जड़नेट कर दिया जब हमारे पास अल्डेडी को लिखने वाला सिस्टम है तो फिर मैं वीवी यह प्रगाविंग क्यों सीटें इसका जवाब है कि आपका कम लिमिटेशन इसमें में इसमें से रिपिटेशन से भूपिंग जैसे जो को उन में ही कर पाता है ठीक है इसलिए हम ने रिकॉर्डिंग को करना की पड़ेगा कि आप अगर नसे रिकॉर्डिंग मैं को चलते हैं तो यह कास सिर्फ परसेंट प्रसेंट प्रसेंट कर पाएंगे समझ गए सर्ट आप वीवीए के पांच परसेंट ही यूज कर पाएंगे अब इसमें कुश्चन आता है दूसरा कुश्चन तो फिर फाइदा है का इसने तो आपकी लर्निंग के लिए आपके लिए फाइदा है जैसे आगे करेंगे आप प्रणामिंग करेंगे तो आपको माली जी की पेस्ट कॉपी आपने पर पेस्ट करने का पूर आपको याद ने तो आप क्या करेंगे आप आप माइक्रो को रिकॉर्ड पर इसको कॉपी करेंगे और इसके फूप और पेस्ट स्पेशल आप अप्लाई करेंगे तो फी इसकी ओड में आज आप देखेंगे कि आपके पेस्ट स्पेशल करने का कोड यह होता है कोकि ऐसी पॉसबिलिटी है न सर के आपको सारे को याद नौप का का सिर्व ही सर यह सर करनां गुनाओ मिल्स अ क मैफ की I can गंश्याम जी सब लोगों से मुझे पूछ रहा था कि आकिड कैसे होता है रिक माइक्रो करा रहे हैं चलिए हम रिकारणिक माइक्रो को सम्झाने से पहले हम आपको वी वी ए के बारे में समझाते हैं अगरणिक माइक्रो काम करने से पहले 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 चीजे करनी पदेगी पहले चीज के आपके पास डिवलपर टैगोंगे नहीं होता है तो फाइल की आप्शन पर जाएंगे अगर आपके पास तो आपको जेनरल मिल जाएगा, नहीं तो आप जाएंगे कस्टमाइज डीबन में और यहां से डेवलबबर टैफ को देख आएगी, ठीक है, दूसरा काम है कि आप माइक्रो सीक्यूटी को अल माइक्रोज करेंगे, यह बाइदिफोल इसेबल होता है, तीसरा काम, जिस फाइ पर आप काम कर रहे हैं, उस फाइल को आप सेव करेंगे, जिस नहीं डॉकमेंट में सेव करता हूँ, तो यहां पर एक्सलेस एम उना जाए, माइक्रो अनेवल वर्कोड, दिहान रखिए, आप गलती से भी अपने फाइल को एक्सलेस एक्समें सेव नहीं करेंगे, कहां से तुखे आपने फाइल को सेव कर दिया, इसमें तो आपके मैक्रो उस सेवी नहीं करेंगा, तो इस पे हमेशा सेली सेव किजिए गा, अईसर, ते तीन चीज गरने के बारा, अब मुझे मैक्रो बनाना है, तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए, कि आप मैक्रो क्या ब तो आपके पास सोना चाहिए अगोरिग्जाफ तो अगर उसमें बाइनरी में सेव करते हैं तो क्या होगा फिर भी आपका मैक्रो नहीं आएगा अगर आपको सिफ माइक्रो अनुर्वल वर्ट में अगा उसके अलाव आप किसी कोर्वट में नहीं आएगा ठीक है अगरे बात आपको तो हो सकता है कि आप इसलिए आप एक्षर ऑप्शन पर जाएं सेट पर जाएं और यहां पर डिफॉल्ट एक्षर अनुर्वल माइक्रो वाग्रो वाग्रो को सेलेट करके होते करें तो आपको आप सब्सक्राइब नहीं है दूसरा आपता है कि आपको करना क्या है जिसे मुझे क्या करना है कि मुझे एक मैक्रो बनाना है उसके लिए आप पहले अगरुदम लिखेंगे नोट पैंग तो मुझे क्या चाहिए कि मुझे चाहिए सबसे पहले मुझे इक फाइल को किरियेट करना है कि इसको सेव करना है सेव इन डी ठीक है उसका सेव करने सेव नाम दिए है तो नाम दिए है आज ये 123 है अ वय無 फैफ लिए है आज लाम फैश अड़ का विर औद फम विर और भॉ और बाहब ऑद अजिए है ऐस अ तय है आज है आजय एला है प्रक्या ब ao को त हुब ऐसकि म करेंना है जाजर इस वा उडा़ से और बाहिए नाधि ऑ इस झाल को कि स्लेस सी वं अटर अबिया या को इसको बोल्का है अलगोड़िकम को कूटिक करने चाहिए पहर्च एक लाइन की कोडिंग पर काम करता है इसको क्या क्या काम करना है किस सिक्वेंश में करना है वो इसका लिखना पर है और को पिंदेक लिए हमेज सहां वीजल बेसिक पर जाते हैं इसका सौटकत होता है अपनी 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 आपके दिमान को पूदी है लेकिन आप किसी दूसे के आप फाइल के काम करेंगे तो आपको इसन लिखना के जबुदा करेंगे क्योंकि माम ना की गंसियाम जी ने अमीजी को एक फाइल बनाने की रिक्वेस्ट ती कि पटासाथ स्टेब हैं अमीजी क्या आपको गंसाफ स्टेब में सायाद रहेगी तो आप उनके स्टेप्स को आप लिख लेंगे नोल इस पे अपने अरिस्टर में डाइडी में कॉपी में पें पेंसी पेपर पर उसके बाद आप जहां दिक्कत होगा स्टेप भूले के वहां आप तो यह आपको बेसिक नहीं है यह आपको हमेशा काम आप और इस जिए आपका Excel का पाफ पाफ एक किसी भी प्रोगांमिंग लेंग्गिज मीं इस इस तरह की चीओं के इसमाल होता है अब बात करते हैं जब जिए बेसिवाल बेसी कोले से शबज़े आप इस तरह की स्क्रीन आता है और इस तरह को समझें को समझें कर्णा है अब को जो जिस object को या जिस file को select करेंगे उसका property आपको यहां पर और यह आपका work area होता है जैसे कि मैंने अपना इसमें book 2 में आमने 3-4 sheets इंशाओ कर लेता हूँ आप कर लिए तो अब यहां वेखेंगे 3-4 sheets, आप क्वश्चन आता है कि हम coding कहाँ तो seat1 पे दबलक्लिक करके आप यहां भी coding लिख सकते हैं seat 2 पे आपके सब्सक्रों पर अगर सकते हैं लेकिन हम इनते coding करतें हैं हएब सेट 1 पर हमने कोपिर दिया है कि हमाना कोड है वह सीट 1 के पोपरटीज में सेभी जए रख गलती से मने सीट 1 को डिलीट कर दिया तो कोड हमेरा डिलीट हो जाएगा और डीट लेते रहा है इक्सल में दूसरा आगे इसमें कोड़िंग लिखेए बहुत सारे ऐसे दूस होती है इसलिए हम हमेशा इंसार्ट करते हैं मुदूल्स और अपनी कॉर्ट को सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब अब लिए इस चवें चादा हो रहा मुझे अधिल सब को रहा है नहीं हो रहा है अब अब आपास सीखे मेरी अब बेटर है तुरिया अगंस्या में अदर जी के माइक से पीछे से सोरा रहा था था अच्छा ने में इनको प्राइब लिए था पर अब रहा है अच्छा मैं आप पूछना और अब आप अन्मुट कि पूछाए तो मैं बोलाजा कि जब हम यहां पी इंसार्ट करें इसमें यहां समझना आगे रहा है आपको बीवारा समझा दूए करते हैं वो कोड करते हैं वो कोड करते हैं इसका सॉटकर होता है अल्ट-एफ प्लेट तो कोड हम सी तुपर डबल क्लिक कर सकते हैं बट यहां पे हम कोड नहीं करेंगे और ना करने करेंगे का डीजन यहां पर यहां पर जो हम कोड निंग करेंगे वह इस सीट के अपर्टीज में शेब होगा और हमारे इस चीट कि विछ यह पुरीट कर दिया तो आपके उड़ीट हो जाएगे और दूसा रिजन होता है कि सीट थू में हम कोड कर रहे हैं और सीट 3 सीट फून कोईसा सेहल का रेफ्रेंस ले है वह है उसमें प्रॉलम करता है हम जब भी कोट करेंगे, इंसार्ट करेंगे मोडूल्स, और उस मोडूल में हम कोट करेंगे, तो मॉडूल 1, मॉडूल 2, अपने इसाफ से मॉडूल है, यह आपके बुक 2 के उपर्टीज में सेव होगा, अब सबसे पात आता है, मैक्रो डिकलेशन, क्योंकि, जो भी मैक्रो करना है, तो मॉडूल ही क्रेट करना होगा, शीट 1, शीट 2, मॉडूल में, शीट 1 पे भी कोटिंग होती है, तो मैक्रो के दो टाइप है, इसलिए तो सर्क पहले की चीज़े पर हाता है, जन्ब कर गया, श्कांकार पुस्वनमनी आ रहा है, मैक्रो के दो टो टेंगे है, प कि सीट पे क्लिक करो, और मेरा क्लर हो जाए, तो वाक्षीट स्लेक्शन चेंज, इसको बोलते हैं, इवेंट मायक्रो प्रोगाम, अभी हाँ पर जो भी कोडिंग करेंगे, वो सीट के उपर स्लेक्शन होगा, से मैंने लिग दिया कि एक्टिव सेल डोट इंटेरियर डोट क इक्वल तू बीडे, यहामारा सेल को कलर करने के लिए होगा, मैं किसी भी सेल पे क्लिक करूओगा, तो हमारा कलर हो जाए, यहाँ, लेकि सिप सीट वण पे, हो गया, तो इवेंट मायक्रो है, इवेंट मायक्रो मतलब की आपके यूजर के किसी पर्रकिकुलर इवेंट पे आपका मैक्रो रन हो जाए, तो ऐसे मायक्रो की कोडिंग हम सीट 2, सीट 3 या जागे करते हैं, लेकि बहुत कम यूजर होता है, बोसली उजर होता है पब्लिक मैक्रो, इसको हम मुदूल में करते हैं, ताकि इसको हम पबलिक लिक कॉल कर सकें, कहीं भी, तो कि सीट 1 पे कोल सीट 2 पे कॉल नहीं होगा, लेकिन मुदूल 2 पे बना हुआ, कोई भी मैक्रो इसकी मुदूल से किसी की सीट पे कॉल हो जाएगा, असमन मायगा मिजी, अब बात आती है, मैक्रो का नेम लिख रहेंगे, तो दो तरीके से लिखते हैं, हम लिखते हैं पबलिक, और यहाँ प और यह को रौपें एंगे क्रोडो कि ने लिखेंगे, इसकी प्राइगे, तो आप देखेंगे कि आपके मायगोरलिस्ट में आरा नामका मैक्रो आगा है, इसको बोलते हैं.. यहां पर पर प्राइविट निधा अश्विनी इस पर आ कंचें पर प्राइवत्योग मुझात स्वेक्द लिए खर्फ केरिछा हों ऊफ इस सब्सक्राइब में चाूर ход다가 चाह लें यहां में पब्लिक सब लिखेंगे, आप अपनी लिखना जो जो अँधा है, आप सिर सब लिखेंगे, औपनी आपबार दा सम्मीयर को भी को लोऑ. है गलता है तो गअँ शेफिगे गोदुद दा ने लिखेंगों, इन तो कुछ है? आपले में पर फुदा रहे शाग हो या प्लास उर नहां इसाड नोल ज्युल हा है? इन दुनुआंने के लिए नंग से मुझे तरह से आपका पपलीक सब और सब है एक्पलीक सब लिग है आप पपलीक सब भी सब की सब था नोल सब भी सब लिगतें अब यहां पर बात आती है कि हम कोड क्या लेकर आपका जो अल्गरिदम है बीविय में मुस्टली चार में कोड होते है देखिए पहला होता है अप्लिकेस होता है हमारा वर्क बुक्स तीसरा होता है सीट्स और चौता होता है रेंज इथे चार अबजेक्ट है इसको बोलते है में पिलर भूल कभी परसेंट को इन चारों मेंसे किसी एक से सलूर होता है तॉन्हें I हभी ऑफे दरेखिट पर नदम से कोई होगा वोर डिपेंड करता है आपकी सम्गाइड इस वार्क्बुक की कटेगरी में है तो हमने यहां पर क्या लिखा वार्क्बुक्स डॉट अग्ड यहां पर आता है कि से विंदर डी एज वन टू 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 तरी मतलब कि जो फाइल क्रियेट हुई है उसको सेट करता है यहां पर एक फोटी स्टिक्का थे कि वर्क बुक्स यहां पर लिखेंगे बुक्स किस फाइल वो सेट करना है यहां पर होगा हमारा बुक वान डॉट एक्सलेस एक्सलेसम डॉट सेट और कहां सेट करना है तो दी ड्राइब में यहां से करना है यहां से करना है यहां से करना है आपको यहां से करना है यहां से करना है तो इस subject में जितने भी line of code होंगे one by one फॉरन हो जायेगा अब यहांब एक दिक्कत है दिकत क्या है कि हमने जो workbook टिया है क्या हमेशा बुक वान ही रहेगा जो सकते हैं तो कोड को चेंज करना आपके सिच्वेशन की हिसाब से भी दिशाइच करना होता है तो यहां पर मेरे प्रॉलम हो गई कि मेरा फाइल हमेशा बुक वान नहीं होता है तो एक कोड हमारे दिये नहीं है एक कोड वर्क नहीं करेगा यह भी आपको ध्यान रखना है मतलब जब कोड आप लिखे तो आपके दिमाज में काम मैनुवली होना चाहिए तो हमें देखा है कि जब इन कोई नया फाइल करते हैं इन करते हैं नया फाइल लेते हो ओ फाली एक्टिवेट होता है तो हम लोग वर्क बूप को एक और इसका नाम होता है एक्टिव वर्क बूप एक्टिव वर्क बूप फिक्स होता है और पर प्रिक्रिवेट वर्क हैं थम इसको देते हैं तो यहां पे हमारा सब कुछ सेम रहेगा पस यह जो आपका है इसमें आपका जो वर्क वोग था उसके जगा पे एक्टिव वर्क वोग था है मज़े सर... यह जो एक्टिव बुक और टीजह वर्क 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 वेप्टिव था है अगर शीट वन पर क्लिक किया हुग है तो वो एक्टिव यह चीट वर्क वालना है फूरिवाड की बात प्रॉक परूरिंदाइड इसमिनघ अब यह जो भीतिते हैं पर दुसरा या पर आपने लिखा ना दीड्राइव 1-2-3, उसलेश किया ना? पर पर अपर ऑद अधा इसलेगे ना? पर रख ता धूंड अगर आप देखेंगे ना? अगर आप देखेंगे ना? आप देखो वापस वह उपर वाले में अलग था उसके अच्छा कॉलन नहीं था उसके अच्छा कॉलन में नहीं लगा था इसलिए मैं चलू में समझे चलू तरह से यहां पर आता है एड शीट्स तो हम यहां पर करेंगे यहां पर शीट्स का पाउटर उसके बाद यहां पर होता है तो सीट को रिनेम करने का तरीका होता है इस तरह से यह सीट वान जो भी सीट के नेम है डॉट नेम इक्वल टू डेटा का यहां पर वर्क करेंगा जो सीट एड हो जैसे जब फाइल एड होती है तो बुक वल डुक टू बुक तरी कुछ भी हो सकती है इसका कोई अंदाजा नहीं लिगा जा सकता है ऐसे सीट पर भी तो हैसर क्या आपका सीट का भी नाम होता है एक्टिव शीट्स कि यहां भी आप सब को सब कुछ सेम रहेगा इसके जगा पे आप एक्टिव शीट्स लिए अब आता है प्रीडेम हो गया हमें यह दोनों कर दी अब आता है स्लेक्ट एवन तो यह वन क्या है रेंज है सेल है सेल को रेंज बोलते हैं तो सिंपल सी बात है रेंज लेंगे यहां पर लिखेंगे रेंज यहां पर लिखेंगे हम सेलेक्शन या एक्टिव सेल भी लिख सकते हैं डॉट वैल्यू इक्वल टू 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 यही हमारा रिपीट हो जाएगा निचे तक पर हमारा मैक्रो बन गया तो हम मैक्रो इसी तरह से लिखते हैं है और कोड क्या है हम अपनी आलगरोदम की पोपरटी भी डिशाइड करते हैं यहां पर इहां पर एहां पर आपर आपर इहां पर एहां ही रहेगा यह सी हो जाएगा, मैं यह भी चेंज करी रहा था और यह जो दो कोड है न सर, एक और हुआ, एक आपका कोड हुआ और एक और हुआ, एक दो डेड है इसमें आगे सिंद्रों तो लगा दिया न, ते डेड हो गया है समझे सर्ग सर्डीप में थोड़ा नहीं समझ में आ रहा है यह बेसिकली हम लोग क्यों है, यह कोड किसलिए क्लेड कर रहा अजब हमारा पर्पस क्या दरिए, कोड क्लेड करनेगा नहीं, चाँ, एक नहीं देखे बीज़ा है, आपस इसमें दखता हूँ मैंने आपको एक्जामपल दिया कि मुझे एक काम करने है इस काम के लिए मैक को बनाना है ऐसे और भी काम हो सकते हैं, एक बड़ी फाइल को बैढ़े को और करने बैठे बढ़ जाओ तो आपसमन महीं आएगा हमने बोला किया है आप एक मैक को बना दो, तो मैक को क्या करें कि एक फाइल इंसर्ट करें, उसको सेब करते वन तुछी के नाम से, बीड्राइब में छाए एड्राइब में उसमें एक सीट का नाम डेटा लिग देए, उस सीट के एवन पे जाए, एडिंग नेम देए, बी और फिर हमने इसके अपना कोड जनेम करें, अब मैं इस माक्रो को यहां से अगर रान करूंगा तो इस सारे प्रोसीजन को फॉलो कर देगा, यहां पर देखिए, एरर आ गिया, दिबक्र के तदा चलेगा है, हाँ, सेव नहीं कर बा रहा है, इस का दिक्कत होता है, हो गया, अब देखिए, आपके यहां, इड्राइब के अंदर 123 नाम का फाइल हो चुका है, और 123 फाइल के अंदर डेटाशीट है, और डेटाशीट में आपके सामने रो, ने, मैंस, और रोलर मार्क्स हो है, यहां बन चुका है, और एक सकेंद में हो गया है, तो माक्रो हम इसी सामने अंदर जी, और बाकी लोग और भी है, मुही जी एंदर सवाजी, क्या दिक्क्त थे इसमें आप? तो इसमें आपने दो चीजे समझा पहले यह हमें माइक्रो बढाने से पहले उसकी एल्विदम त्यार करने चाहिए ताकि हम से कुई गलती रहे हो जैसे कि इसी अमाल लिजिए कि हम वर्गू को इसी लाइन में दिक्क्त होता है दिक्त होता ला टोकि वी कि सिक्वेंश को फॉलो करता है मतलब के वह पहले इस लाइन को चलेगा फिर इस लाइन को चलेगा और यहीन परूटशा है इसलिए आपका सिक्वेंश बुषरा आल tools bạn चाहां एं प्लिचेशन वर्गू और हमारी क्लासे में आप यही चाहो के बारे में मुस्ली पढ़े जैसे की आप इंग्लिज एक लिए लेंग्वे सिखने गा है तो पार्ट वे स्पीच में क्या नाउन था आपकोई भी संटेंस मुस्ली नाउन से स्टार्ट होता है मुस्ट नाउन से संटेंस आपके इंचारों से जैसरा यही से भी विर्य लांग्वे एंदर दगे नौसली फिरी लांग्वे लाइंग्वे स्टार्ट Π Onuढ़े लांग्वे लांग्वे से संटेंस आपके अग्यारों शे prosperएiat आप कोड को समझे है जैथा हमने कोड लिखना दिखाया आप कोड की होता है कोड के बेरसिकल दो पार्ट is go bapt होता है आपका अब्जेक्ट जिस परियफट होगा दूसरा इस अब्जेक्ट पर करना क्या है और इस्की डिटेइल्स इसमें क्या है आपका यहां पर लिखने का तरिका ही होता है इसी कोडिय में औग विएमगे औग री डिदिएल्स अगर रिटियू है तो थिएक करना है वाहरा Medicareärt एरा उसी तरीके से seat add ठीक एक seat add करते हैं पिर seat rename करना थीट seat 1 क्या करना है? name change करना है क्या name होना चाहिए? तो date अब यहां पर क्या है कि हमारा object fix है active seat क्या करना है? उसका name करना है क्या name है? date उसी तरीके से यहां पर range object, details, A1 क्या करना है? select अब यहां पर details नहीं है क्या detail होगी? select करना है लेकिन selection fix है क्या जो उपर हमारा range A1 select हुआ है वो हमारा selection है तो आपर हमारा range A1 यहां पर करसा रख दिया तो अभी हमारा selection क्या है? A1 ही है ना? अब कॉपी करते है तो A1 copy होता है तो उपर वाली code क्या कर रहा है? A1 को select कर रहा है A1 dot select selection क्या करना है उस्ती value? क्या करना है? name select selection value तो यहां पर सिंपल सहुता है location and action कि किस पर क्या तरहना है समझगे? A1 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 A2 A1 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 आप सोचे इसे एक्सल में तो ऐसा नहीं है, तो जैसे से पे क्लिक करते हो और देट देटा है यह लेकिन वीरियम ऐसा नहीं है आप लिखे तो आपको एक्षिन अप्लाई कर रहा है आपको पता होना चाहिए कि नॉर्मल एक्षिन में इसका क्या उज़ा है और उसी पीछेड पर और है क्योंकि ए अपिप्लाई करता है मजगे ना? आज़े लिखा यह कुछ ऐसे ने कुछ आलग करेगा यह वही करेगा जो आप मेनुवल करेगा वस आप से ही यह थाउजन टाइम फास्ट करेगा समझे अमीटी? आज़े प्डावटीज में? यह अभी जो आपने लिखा है यह मोड्यूल वन में लिखा है यह तू में? यह कहां से देख सकते हैं? हमारा वन में है देखने के लिए दो तरीके हैं आप माइक्रोस पे जाएंगे इनी पे आपको एडिट मिलेगा आपको आपको नहीं आपको जो हमारे अप्लिकेशन से अगली क्लासिस हम सार मन्ने को लेंगे तुर अगली क्लासिस हम सार मन्ने को लेंगे एक जैसे आपने बोला रिकोर्डिंग मैक्रो है यह पर इसमें ट्रिकोर्डिंग कर दिया है कर दिया है कि अब आगे पनेंगे उस क्लास के लिए